अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज हम बनाने वाले हैं chilli cheese toast, वो भी घर पे और वो भी तवे पर, और बिल्कुल इसका फ्लेवर आपको पिज़्ज़े की तरह आएगा। तो इसके लिए आपको चाहिए थोड़ी सी कॉर्न, कटी हुई प्याज और कटी हुई बारीक शिमला मिर्च क्यूब की फॉर्म में, और साथ में आपको चाहिए हाफ़ कप मोज़रेला चीज़ जो कि इसका की इंग्रेडिएंट है। तो आपने करना क्या है कि इसमें पिंच ऑफ ब्लैक पेपर और पिंच ऑफ सॉल्ट डालकर इनको मिक्स कर लेना है। ये आपकी टॉपिंग जो है वो टोस्ट की प्रिपेयर हो चुकी है। इनको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है ताकि फ्लेवर्स जो है वो इनबिल्ट इसके अंदर चले जाएँ। सो, आपने एक बात याद रखनी है कि ये जो मैंने कॉर्न ऐड की है ये बॉइल्ड कॉर्न है। आप चाहे तो किसी भी बाज़ार से कैंड वाले कॉर्न भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप कोई भी छल्ली लेके उसको बॉयल कर लें। और साथ में हम यूज़ करने वाले हैं ऑलिव ऑयल, मैं एक्स्ट्रा वर्जिन यूज़ करूँगी और साथ में ऑरिगेनो जो कि हम उसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे। तो आपने करना क्या है कि आपने जो अपनी टॉपिंग प्रिपेयर की थी तीन इंग्रेडिएंट्स के साथ उसको स्प्रेड डाउन कर देना है अपनी स्लाइस पे। क्योंकि हम तीन लोग हैं तो मैंने तीन स्लाइसेस ली हैं और ब्राउन ब्रेड का एक स्लाइस जो है वो काफ़ी हैवी होता है और वो नॉर्मल मिल्क ब्रेड के टू स्लाइसेस के इक्वल होते हैं, तो एक एक इनफ है हमारे लिए। उसके बाद आपने चीज़ को जो है वो ऊपर से जो है स्प्रेडेड डाउन करना है अपने स्लाइसेस के ऊपर। तो आपको ये काफ़ी स्टिकी फ़ील हो रही होंगी क्योंकि इसकी वजह ये है कि इसको काफ़ी देर के लिए मैंने फ्रीज़र से बाहर निकाल कर रखा था, इसलिए ये बिल्कुल मॉइस्ट हो चुकी है। आप इसके अलावा फाइव टू टेन मिनट्स के बाद इसको ग्रेट करके डाल देंगे तो अच्छा टेक्सचर आएगा। उसके बाद आपने हल्का सा ऊपर ब्लैक पेपर स्प्रिंकल कर लेनी है और साथ में जो है वो ऑरिगेनो भी स्प्रिंकल कर लेना है। ऑरिगेनो का जो फ्लेवर है और जो उसकी फ्रेगरेंस है ना वो बहुत अच्छी आती है, बिल्कुल पिज़्ज़े जैसी आपको फ्रेगरेंस आएगी जब ये रेडी होकर आएंगे। फिर आपने क्या करना है कि बिल्कुल टीस्पून, बिल्कुल मिनिमम से मिनिमम आपने ऑयल जो है वो अपने तवे पर ग्रीस कर लेना है। और उसके बाद आपने क्या करना है कि अपने तीनों स्लाइसेस जो हैं वो रख देनी है तवे के ऊपर। तवा मैं इसलिए यूज़ कर रही हूँ क्योंकि हर घर में तवा मौजूद होता है। और आपने फ्लेम जो है वो बिल्कुल लो रखना है, जैसे आप दम की आंच पे रखते हैं बल्कि उससे भी ज़्यादा कोशिश करें रखने की। और उसके बाद जो है आपने इसको कवर कर देना है किसी भी लिड के साथ। अगर आपके पास ये कढ़ाई का कवर नहीं है ट्रांसपेरेंट, तो जो मर्ज़ी आपके पास कवर हो आपने उसको कवर करना है। तो चीज़ जो है वो उसकी स्टीम से ही मेल्ट हो जाएगी। और उसके बाद आपने क्या करना है, इन स्लाइसेस को जो है वो निकाल लेना है प्लेट में और सेंटर से उनको हाफ़ कर लेना है। मैं ज़्यादातर पर्सनली डायगनल कटिंग पसंद करती हूँ, लेकिन ये ब्रेड के पीसेस जो हैं वो ओवल शेप में हैं तो इसमें डायगनल ज़्यादा सूट नहीं करनी थी, तो मैंने सेंटर से इसको हाफ़ किया है। और जितना ये जल्दी जल्दी गर्म सर्व होगा उतना ही आपको अच्छा और डिलीशियस और चीज़ीएस्ट जो है वो फ्लेवर देगा। और आपने उनको जो है असेंबल कर लेना है जैसे आपकी मर्ज़ी हो। और ये चीज़ chilli cheese toast जो है बिल्कुल रेडी हैं खाने के लिए। अगर थोड़ा सा एक्स्ट्रा स्पाइसी चाहते हैं तो ऊपर चिली फ्लेक्स जो हैं उनको स्प्रिंकल कर दें, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि मैंने इसके ऊपर स्प्रिंकल किया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।